श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों 19 अप्रैल 2022 को गणेशचतुर्थी का व्रत है और दोस्तों कई सारी माताएं बहनें गणेशचतुर्थी का व्रत भी रखती हैं। दोस्तों इसी गणेशचतुर्थी के व्रत के दिन आप एक ऐसा उपाय कर सकते हैं जिस उपाय को करने से अगर आपके ऊपर किसी भी तरह की, की समस्या है, आपके घर में धन नहीं आता है, पैसा नहीं हो मतलब रुकता है, या आपके घर में धन संपदा की कमी है, लड़ाई झगड़े बहुत होते हैं, आप परेशान हो चुके हैं, अपनी कोई मनोकामना है वो पूरी नहीं हो रही है, सभी कुछ करके देख लिया है, तो उसकी जगह पर आप एक छोटा सा उपाय करके देख लीजिएगा। सिर्फ गणेशचतुर्थी व्रत के दिन का ही यह उपाय है, इसके अलावा और किसी दिन आप इस उपाय को नहीं करना है। तो आपको करना क्या है, गणेशचतुर्थी के व्रत के दिन सुबह के समय या शाम के समय किसी भी समय आप इस उपाय को कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। नौ शमी पत्र लेना है। शमी पत्र कैसे होते हैं आप लोग जानते ही होंगे, छोटी-छोटी पत्तियाँ जिसमें होती हैं। तो आपको पूरे नौ शमी पत्र लेना है। नौ शमी पत्र लेने के बाद एक घी का दीपक तैयार करना है। कैसा करना है, आटे का दीपक बना लो, उसमें जो है गोल बाती रखो और उसमें घी डाल दो, ठीक है। ये जो दीपक है आपको घर से तैयार कर कर ले जाना है। सिर्फ दो चीज़ें, नौ शमी पत्र और एक घी का दीपक तैयार करके आपको ले जाना है, जलाकर नहीं ले जाना है, ठीक है। जा सकते हैं सुबह के समय भी आप इस उपाय कर सकते हैं, शाम के समय भी आप इस उपाय को कर सकते हैं, ठीक है। मंदिर पहुंचिए। मंदिर में पहुंचने के बाद सबसे पहले आप लोगों को क्या करना है, पांच शमी पत्र अलग निकालना है। पांच शमी पत्र अलग निकालने के बाद शिवलिंग के ऊपर एक गणेश जी का स्थान होता है जो कि जलाधारी के ऊपर होता है, जो कि राइट भाग की तरफ होता है, मतलब जो सीधा हाथ होता है ना, शिवलिंग की तरफ से खड़े होकर देखिए, जो शिवलिंग की तरफ का जो सीधा भाग होगा वो गणेश जी का स्थान होगा जलाधारी के ऊपर। उस जलाधारी के ऊपर जो गणेश जी का स्थान होगा उस जगह पर आपको पांच शमी पत्र समर्पित करने हैं। पांच शमी पत्र समर्पित करने के बाद तीन शमी पत्र और निकालने हैं जो कि आपको शिवलिंग के ऊपर समर्पित करने हैं। शिवलिंग के ऊपर तीन शमी पत्र समर्पित करने के बाद अब आपके पास नौ शमी पत्र में से एक शमी पत्र बचा होगा, जो कि अब आप लोगों को अब जब शिव जी के मंदिर की जो प्रांगण होगा, जो मतलब जितना भी भाग होगा शिव जी के मंदिर का, उस भाग से जब बाहर निकलेंगे तो जो शिव जी की जो चौखट होगी, उस शिव जी की चौखट का जो मतलब उल्टा भाग होगा, मतलब आप जब मंदिर से बाहर निकल रहे होंगे तो जो आपका लेफ्ट हैंड होगा, उल्टा हाथ होगा, उस उल्टे हाथ पर आपको एक शमी पत्र समर्पित कर देना है। किसका नाम लेकर, गणेश जी के मोर ध्वज, मयूर ध्वज का नाम लेकर, ठीक है। और उसी जगह पर जो आप एक घी का दीपक कर कर ले गए, उसी शमी पत्र के साइड में आपको चौखट पर उल्टे हाथ पर जो है एक घी का दीपक लगा देना है, अपनी मनोकामना को करते हुए, जिस भी समस्या के लिए आप इस उपाय कर रहे हैं, ठीक है। और गणेश जी के मयूर ध्वज, मोर ध्वज का नाम लेना मत भूलिएगा। तो बस यहाँ पर यह उपाय पूरा हो जाता है। बहुत ही अचूक उपाय है, करके जरूर देखिए। कोई भी समस्या आती है कमेंट करके पूछ सकते हैं। ओम नमः शिवाय, जय भोले बाबा, शिवाय नमस्तुभ्यम।